नमस्कार, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की प्रस्तुति हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश हैं आज के समाचार। आज नई दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने 44 स्थायी प्रमुख पुल राष्ट्र को समर्पित किए। उन्होंने नेचिपु सुरंग का शिलान्यास भी किया। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने अपने निवास स्थान ओकओवर से इस कार्यक्रम में भाग लिया। इस अवसर पर श्री राजनाथ सिंह ने कहा कि ये सभी पुल देश के सीमावर्ती क्षेत्र में बेहतर संपर्क स्थापित करने में मील पत्थर साबित होंगे। राष्ट्र को समर्पित किए गए 44 पुलों में दो पुल हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं, जिनमें मनाली-सरचू-लेह राजमार्ग पर स्थित दारचा बरसी पुल भी शामिल है। दारचा में भागा नदी पर 360 मीटर लंबा ये पुल देश का दूसरा सबसे लंबा पुल है। इस पुल का निर्माण 27 करोड़ 25 लाख रुपए की लागत से किया गया है। यातायात सुचारू बनाए रखने के साथ ये नया पुल अधिक भार वहन क्षमता में भी सहायक सिद्ध होगा। दारचा लाहौल में केलंग से 33 किलोमीटर दूरी और 11,020 फीट ऊंचाई पर स्थित है। इस परियोजना को सीमा सड़क संगठन की 70 सड़क निर्माण कंपनी द्वारा निर्मित किया गया है। रक्षा मंत्री ने मनाली-सोलंग-लेह राजमार्ग पर ब्यास नदी पर बनाए गए 110 मीटर पलचान पुल का भी लोकार्पण किया। इस पुल का निर्माण 12 करोड़ तिरासी लाख रुपए की लागत से किया गया है। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और उत्तराखंड के मुख्यमंत्रियों और जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर भी अपने अपने राज्यों से इस आयोजन में शामिल हुए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वर्गीय विजया राजे सिंधिया के जन्म शताब्दी समारोह के अवसर पर सौ रुपए के विशेष स्मारक सिक्के का विमोचन किया। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस समारोह से जुड़े। एनडीए शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस समारोह में सम्मिलित हुए। और अब कोविड 19 महामारी के दृष्टिगत मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर का प्रदेशवासियों के नाम संदेश।
प्यारे प्रदेशवासियों, नमस्कार। कोरोना के मामलों में लगातार पूरे देश भर में बढ़ोतरी हो रही है और स्वाभाविक रूप से हिमाचल प्रदेश में भी इन दिनों बहुत सारे मामले हमारे सामने आए हैं। ऐसी परिस्थिति में हमको और भी सावधान होकर के, सजग होकर के काम करने की आवश्यकता है। संक्रमण से बचने के लिए आप मास्क पहन करके जाएं और सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें। अनावश्यक रूप से लोगों के बीच में भीड़ वाले इलाके में जाने से परहेज करें। सैनिटाइजर का इस्तेमाल, और सैनिटाइजर नहीं है तो साबुन से बार-बार हाथ धोते रहें, ये बहुत आवश्यक है। कुछ लोग अपना ही इलाज शुरू कर देते हैं घर में, उन बातों पर ना जाएं। किसी को भी कोरोना अगर होता है, डॉक्टर की सलाह लें और डॉक्टर की सलाह के आधार पर ही अपना इलाज करें। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबका सहयोग कोरोना वायरस के खिलाफ इस लड़ाई लड़ने के लिए हर कदम पर हमको मिलता रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद।
प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज 841 लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 411 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि 409 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक तीन लाख पच्चीस हजार तीन सौ छियालीस लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से तीन लाख सात हजार चार सौ बयासी सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल सत्रह हजार चार सौ पचपन लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से चौदह हजार पाँच सौ निन्यानवे लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और दो हजार पाँच सौ पचासी व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।